अगर आप इन तीनों में से कोई एक प्रेडिंग अकाउंट हमारे पार्टनर रेफरल आइडी के अंडर अगर आप ओपन करते हैं तो आपको हमारी जो इंट्राडे प्रीमियम मिंबर्शिप है वो आपको अपसुलूटली फ्री में मिल सकते हैं उसके लिए आपको करना क्या है जस्त यहां apply here के उपर क्लिक करना है तो जैसे यह विब पेज ओपन होगा तो आपके यह पर डीटेल्स आपको इंटर करने हैं तो ओनलाइन प्रोसेस शुरू हो जाएगी एक दिन में अकाउंट ओपन हो सकता है अगर आपके डॉक्युमेंट्स रेडी है तो अकाउंट ओपन होने के बाद आपका जो client ID है वो आपको हमें इस number पे call करके confirm करना है ताकि हम आपको intraday premium membership में आड़ कर सके तो यह चोटा इंट्रो था trading fab के बारे में गुड मॉर्णिंग फ्रेंट्स वेलकम वंस अगें तो निफ्टी एनलिसिस फ्रॉम ट्रेडिंग फ्राइब डॉट इन आज है फर्स डिसेंबर टुटाउजन ट्वेंटी ट्यूजदे सुभी के आठ बच कर 35 मिनिट सो रहे है पहला ट्रेडिंग सेशन है इस वीक का इस म बारे में कि इंट्राडे दीरे-दीरे मार्केट से खतम हो जाएगा इंट्राडे ट्रेडिंग तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा इंट्राडे से ज्यादातर इंकम रिभीनियो जेनरेट होता है गवर्मेंट के लिए और यह जो सेबिनिस स्टेप लाया है यह रिटेलर्स स्माल ट्रेडर्स का जो पैसा होता है उसको सेब करने के लिए यह रूल यहां पर से आज से लागू हो जाएगा तो ऐसा नहीं है कि इंट्राडे ट्रेडिंग खतम हो जाएगा अगर आप यह जीरोदा के वेबसाट के उपर यह लिंक को अगर आप फॉलो करें तो यहां प कीप रिदेशिंग अंटिल सप्टेंबर 1st 2021 पोस्ट वीच ब्रोकर कान गिव मैक्जिममम लिवरेज इकुल टू मिनिममम 20 परसेंट यानि अल्मोस्ट फाइब यह 20 परसेंट हो सकता है गवर्मेंट एक स्टैंडर्ड रूल लाए सभी ब्रोकर के लिए क्योंकि अभी कोई ब्रोकर ज्यादा लिवरेज देता है कोई कम देता है तो एक स्टैंडर्ड यहां पर लिवरेज के परसेंटेज देखने को मिल सकते है तो मिनिममम 20 परसेंट होगा ऐसा नहीं है कि बिलकुल भी एक्सपोजर देना लिवरेज देना खतम हो जाएगा लेकिन यह जो स्टेप कि एक कमजोरी देखने को मिल सकती है 25 परसेंट जनरली अभी भी मिलता है तो यहां पर फेब्रोरी 2021 तक इतना ज्यादा यहां पर असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जैसे ही 50 परसेंट हो जाएगा मार्च 2021 के बाद तो हमें एक वाल्यूम में लिक्विडिटी में कम तर क्या होगा आगे जाके ब्रोकर्स और सेवी की भी कम्यूनिकेशन इस समय चल रहा है तो इंट्रडेट ट्रेडिंग खतम हो जाएगा ऐसा बिल्कुल मान के चलना सही नहीं होगा लेकिन वर्स से वर्स कंडिशन क्या होगी इसके लिए प्रिपेर रहना सही सावित हो सकता है सबसे पहले ग्लोगल मारकेट की हालत देख लेते हैं कल अमेरीकी बाजर में कमजोरी देखने को मिली थी लाल निशान में बंद होते हुए नजर आए अमेरीकी बाजार युरोपियन मारकेट भी देखे तो वहां पर खास तोर से लंडेन मारकेट में ज्यादा गिरावट देखने को मिली थी वहां पर कोरोना वाइरस का सिकेंड वेव यूरोप में देखने को मिल रहा है लेंडन में अभी भी पूरा यूके लॉक्डाउन में है 4 डिसेंबर तक वहां पर लॉक्डाउन चलेगा एश्याई बाजर आज ओपन हो चुके तो SGX निफ्टी फ्लैट नोट के साथ कारोबार कर रहा है अपती का पहला दिन है और बाकी लगबग सभी एश्याई बाजर इस समय हरे निशान में ट्रेड कर रहे है डाव फीचर भी देखे तो जबर्दस मजबूती इस समय देखने को मिल रही है 240 पॉइंट की बड़ाती समय देखने को मिल रही है तो और हाल ग्लोबल मार्केट अभी फिलाल पॉजिटिवनेस की साथ ट्रेड करते हुए निफ्टी के चार्ट के उपर चलते है यह मंतली चार्ट है निफ् पूरा यह जो कोरोना वायरस के वज़े से यहां पर यह किरावर डिखने को मिली इसको कवर करके अभी निफ्टी इंडेक्स ने ब्रेक आउट डिया है यह जो लेवल यह जो लेवल यहां पर बंद रहा था इसको निफ्टी ने ब्रेक कर दिया है इसके ऊपर आके यह क्लो भी हुआ है तो 50 और 61.8 परसें यह दो लेवल्स ऐसे होते हैं कि यहां से ट्रेंड रिवर्सल भी देखने को मिल सकता है निफ्टी अभी आल टाइम हाय के पास है यहां पर मंतली चार्ट में कभी भी इस लेवल के पास निफ्टी इंडेक्स क्लोज नहीं हुआ था तो यह आल करता है तो आने वाला सपोर्ट फर्स सपोर्ट होगा इस पर मंतली चार्ट 12,400 के पास यह स्विंग हाई लो बन चुका है और यहां पर निफ्टी इंडेक्स ने ब्रेक आउट डेया है मंतली चार्ट में जो लास्ट अल टाइम हाय था स्विंग हाय उसका ब्रेक आउट य विकली चार्ट में विकली चार्ट के अगर हम बात करें तो यहां पर यह जो स्विंग हाय लो मिला था यानि लास्ट यह लो यह हाय और यह लूप तो आप देख सकते हैं यहां पर 76.4 परसेंट का लेवल अचीवर हो चुका है इसी के पास एक्जैक्ट अल्मोस्ट रजिस तो दोजी पैटन बना हुआ है जहां पर open हुआ तो यहां पर अगर एक red candle बनता है इस तरीके से अगर यहां पर एक red candle बनता है ऐसे और इन दोनों का low comfortably break होता है तो यहां से correction और गहरता हुआ नजर आ सकता है यह सिर्फ signal दिया है कि यहां से trend reversal भई हो सकता है लेकिन confirmation नहीं है confirmation के लिए इसके यह जो lows है यह जो candle के lows है यह ब्रेक होना काफी ज़रूर है तो lower high lower low का pattern यहां पर create होगा जैसे कि हमारे study program में हम यहां पर यह pattern देखते है higher high higher lows उसी तरह यहां पर जब तक low नहींगी इसका break होगा तब तक हमें confirmation नहीं मिलेगा कि यहां से trend reversal हो सकता है correction लंबा आ सकता है तो अभी फिलाल market bullish है जो rule आया है सेवी ने जो rule आया है उसके बज़े से थोड़ी कमजोर यहां पर देखने को मिल सकती है 70 के पास RSI पहुच चुका है हमने last कई videos में देखा है कि 70 के पास आने के बाद ही हां पर एक correction एक fall देखने को मिलता है तो अभी same scenario है अभी इसमें third time है यह last 70 के पास पोच चुका है यहां से correction आता है तो जब price action में जब तक यहां पर signal के बाद confirmation नहीं मिलता तब तक यहां पर short position मनाना काफी risk की साबित हो सकता है तो यह था monthly और weekly चार्ट का scenario डेली चार्ट पर चलते हैं डेली चार्ट पर यहां पर price action versus RSI को compare करें तो यहां पर हमें फिर से एक बार negative divergence देखने को मिल रहा है कैसे अगर आप यहां पर देखे तो यह जो बढ़त यहां से देखने को मिल रही है तब ही RSI भी देखे तो continues अप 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 जा रहा है लेकिन जैसे यहां से यह और आगे की तरफ बढ़ता है तो नीचे अगर हम RSI को compare करें तो यहां से इधर जब इसने higher rise create किया तो RSI ने भी यहां पर higher rise create किया लेकिन जो next high बनाया तभी RSI fail हुआ नया high बनाने के लिए और इसने lower high बनाया यानि यहां पर bulls का strength जो है वो कम हो रहा है तो हमने तीन दिन पहले एक fall देखा और इतना 200 point की गिरावट आने के बाद अभी दो दिन यह उपर की तरफ बढ़ रहा है लेकिन इसने यह जो bearish candle, red candle का high है यह अभी तक break नहीं किया जब तक higher highs create नहीं होते यह इस तरह तब तक हम कह नहीं सकते कि यह जो continuation है uptrend का यह यहां से continue रह सकता है जब तक इसको high को break नहीं करता तब तक हम यहां से long position बनाना काफी risk की साबित हो सकता है हो सकता है अभी यह फिर से ऊपर जाए और फिर नीचे आए और तभी बनेगा downtrend का pattern जो की lower high lower lows है यह हमने हमारे study program में ऐसी कहा है जो जिसने भी जिनोंने भी यह study course किया है हमारा यह यहां से उसका analysis इस तरह से करते हैं और यहां पर अगर यह pattern देखे तो same pattern red candle के बाद थोड़ा सा उपर जाता है फोर नीचे आता है यह हमने past में भी देखा है यह red candle है red candle बना फिर 2-3 दिन यहां से उपर की तरफ nifty bounce back होने की कोशिश किया लेकिन फिर से यह towards south की तरफ यहां पर भी यह red candle बना था थोड़ा सा उपर गया फिर नीचे आया तो यह analysis होता है इस तरह से market को study किया जा सकता है अभी long position बनाना जब तक इसका high break नहीं होता तो long position continue करना यहां पर इसकी साबित हो सकता है चलते 60 minute की chart में quickly intraday levels को identify करेंगी निफ्टी इंडेक्स अगर towards south की तरफ आता है तो कई सारे multiple support levels है यहां पर 20 EMA है फिर pivot point का S1 का level है फिर यह blue line है जो की 50 EMA की line है तो यहां पर यह जो level बन रहा है almost 50 EMA के पास 12,898, 900 के पास almost जब तक इसको break नहीं करता 12,900 को तब तक यहां से short position मनाना ना काफित है इसकी साबित हो सकता है 12,900 को अगर break करता है तो यहां पर intraday के लिए हम short position बना सकते है और तभी हमारा first target होगा 12,881 यह हमारा first target होगा और second target होगा 12,859 यह हमारा second target होगा और nifty index अगर उपर की तरफ बढ़ता है तो यह जो high है 27 November का 13,033 इसको उपर अगर sustain करता है तो ही intraday के लिए हम यहां पर by position बना सकते है और तभी हमारा first target होगा 13,050 यह हमारा first target होगा और second target होगा 13,074 यह हमारा second target होगा तो यह आज के लिए nifty के intraday levels अगर आपको यह video analysis अच्छा लगाओ तो like, share, comment जरूर करे और subscribe करना ना मूरे so thank you very much and happy trading